नमस्कार मैं हूँ डॉक्टर गर रहा हूँ आज मैं आपको अलसी के बीच के फायदे इसके औस द्यगों लाब और नुक्सान के बारे में बताता हूँ अल्सी की बीच से राप्त होने वाले स्वासलावों को देखते वे इन्हें जड़ी बूटी की शेड़ी में रखा गया है यह पौधे के बीच के रूप में राप्त होने वाला एक खास आहर भी है जिसमें प्रिचुर मातरा में फाइबर, फैट और काई सारे एंटियोक्सिदेंट पाई जाते हैं इसे अंग्रेजी में फ्लैक्सीट के नाम से या लिंसीट के नाम से भी जाना जाता है अलसी के बीच का इस्तेमाल के प्रिकार की अर्वेटिक दवाई बनाने और के प्रिकार के विंजरों में डालने में भी इसका उप्यों किया जाता है तो सरपिसम जानते हैं अलसी के बीचों के फाइदे के बारे में अल्सी के बीजों से प्राप्त होने वाले स्वासलाव के कारण दुनिया वर्ष में प्रचलित है इसलिए आजकल मौडर्न मेडिकल सिस्टम में भी कई ऐसी दवाईये हैं जो अल्सी के बीजों से बनाई जाती हैं अल्सी के बीज से प्राप्त होने वाले जो प्रमुक स्वासलाब है वो इस प्रकार है अल्सी के जो बीज है वो कब्ज का इलाज करने में साहक है अल्सी के बीजों को मैं प्रचुर मातर में एगुलनशेल फाइबर पाया जाता है जो पानी में नहीं घुलता है यह फाइबर खाने के बाद भी पाचन प्रणाली में रहता है जिससे कब्ज जैसी कई समस्यां नहीं होती है जिन लोगों को कब्ज समंदी समस्या हैं उनको अलसी के बीच के सेवन करने का एक जो उपाय है बताया जाता है गठियां के रोग को भी कम करने में भी या लक्षर को कम करने में बीट पाया गया है कि और जकँ नहुंवे पोलगिन सब्सक्राइल के बहां को स्कालगिन सब्सक्राइब को भ्रेया अबिधिशतां क्यै Ensi कre grazing ओक रिच अड़रियु के बीच प्रभावी है अल्सी की बीच में मौजूदा ओमेगा 3 फैटी ऐसे पाया जाता है जो के पेकार की कैंसर कोशी का उम्र को विक्षित होने से रोकते है फ्लैक्सीट के में जो लिंग नास नाम का खास एंटी ऑक्सिदेंट पाया जाता है ट्यूमर के लगतार भने की गति को रोक देता है अल्सी के बीच से शुगर भी कम हो सकती है एक धिन में पाया गया है कि अल्सी की बीच का रेगुलर सेवन करने से डाइबटेस से जो ग्रस्त लोग हैं उनके शरीर में इंसुलिन सेंस्टिविटी बढ़ जाती है जिससे डाइबटेस के लग्ष्णों को कम करने में काफी म मदद कर सकते हैं जो मुझे का एक जोकिम कारक है इस अल्सी के गजों का सेवन है रखता है हिद्यों को स्वास्त आरसी की बीच के बीच का सेवन कणने से LDL जो की बैट कॉलस्टॉल है कि इस तर को कम किया जा सकता है जिससे हिद्दे के स्वास्त को बनाय रखने में मदद मिलती है जो उपाए मैंने उपर बताए है जो आपको बताए है इनका जो स्वास्त लाव है जो अधिन किये हैं उन पर अधारित है हाला कि हर वेक्ति का शरी खाट पिधाते हों वे उनमें मौशूद पौशे टत्वों को अलग-अलग तरीके से काम करता है इसलिए अलसी के बीच का सीवन करने से पहले आपको अपने डियाटीशन से बात करने की सलह भी दी जाती है अलसी के बीचों के नुक्सान के बारे में भी लगेहाद जान लेते हैं अलसी के बीच का सेवन अरिक्तर लोगों के लिए हाला कि सुरक्षित ही रहता है हाला कि इसका समानने से अधिक मात्रह में सेवन करने से पेट के अंदर दर्द गैस वे अन्ने स्वास की समस्या प्रकार किया सकता है। इसका जो पाउडर है बनाकर सुभे गुनगुने पानी के साथ चाय या दूद या काड़े में डालकर दलिया या ओट मेल या किट्री में डालकर आप इसको इस्तिमाल कर सकते हैं आपके स्वास्त के लिए कितनी मात्रा में अल्सी के बीज का उप्योग उचित रहेगा जानने के लिए आपको डॉक्टर से संपत करना आवश्यक है